हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ दही फुल्की की रेसिपी। फ्रेंड्स, दही फुल्की एक ऐसी रेसिपी है जिसका नाम सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है। फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो दही फुल्की बनाने के लिए सबसे पहले हम बनाएंगे एक चटनी। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने लहसुन ले लिया है, साथ में आधा चम्मच जीरा ले लिया है, छः सात साबुत लाल मिर्च ले लिए। तो ये हम सबसे पहले मिक्सी के जार में डाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से चटनी बनाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी दही फुल्की बनके तैयार होती हैं। तो ये देखिए, अभी इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी जिससे ये सारी चीज़ें पिस जाए और बस इसको पीस लेते हैं अभी। तो यहाँ पे ये देखिए, मैंने इसका पेस्ट बना लिया है, चटनी बना के तैयार कर ली है। तो अभी इसको एक साइड रख देते हैं और आगे की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे एक बर्तन में मैं डालूँगी दो कप भर के दही। तो यहाँ पे मैंने ये घर का जमा हुआ दही है, तो मैंने ये दो कप भर के ले लिया है। अभी इसको अच्छे से थोड़ा सा फेंट लेते हैं, बढ़िया से दही को एकदम स्मूथ बना लेते हैं। तो इस तरह से ये देखिए, अभी इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। तो मसाले यहाँ पे जाएंगे। सबसे पहले जो हमने चटनी बनाई है वो दो तीन चम्मच भर के मैं इसमें चटनी डाल दूँगी और थोड़ी सी मैं बाकी बचा लूँगी, वो बाद में हम यूज़ करेंगे। साथ में डाल देंगे आधा चम्मच भुने हुए ज़ीरे का पाउडर और इसके साथ में जाएगा यहाँ पे एक चम्मच भर के चाट मसाला, साथ में जाएगा आधा चम्मच काला नमक, थोड़ा सा खाने वाला नमक। तो इन सारी चीज़ों को एक बार मैं फिर से फेंट लेती हूँ, मिक्स कर लेती हूँ अच्छे से। तो ये देखिए, सारा मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसको एक मिनट के लिए बढ़िया से यहाँ पे हम मिक्स कर लेंगे। तो अभी इसमें डाल देती हूँ मैं यहाँ पे पानी। तो यहाँ पे मैं दो तीन गिलास पानी डाल दूँगी, जितना भी आप पतली बनाना चाहते हो दही फुल्की आप पानी इसमें डाल सकते हो। तो यहाँ पे मैंने दो गिलास पानी डाल दिया है। तो यहाँ पे ये देखिए, दही हमारी बनके बढ़िया सी तैयार है। तो अभी आगे की तैयारी करते हैं यहाँ पे पकौड़ियों के लिए। तो यहाँ पे मैं डेढ़ डेढ़ कप ले लूँगी, एक कप और आधा कप बेसन। तो बेसन को मैंने पहले ही छान लिया है। साथ में इसमें डाल देंगे हम नमक आधा चम्मच और इसके साथ में डालेंगे एक पिंच के करीब एक चुटकी खाने वाला सोडा यानी बेकिंग सोडा। और इसके साथ में जो हमने चटनी बचा के रखी हुई थी तो दो तीन चम्मच चटनी मैं इसमें यहाँ पे डाल दूँगी और साथ में हरा धनिया डाल दिया है। तो अभी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक बैटर बना के तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये लाल चटनी जो हमने बना के तैयार की थी थोड़ी सी इसमें डाल दी है। बहुत ही बढ़िया सी यहाँ पे पकौड़ी बन के तैयार होंगी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से इसको फेंट लेना है बेसन को। तो आप इसको चम्मच से भी फेंट सकते हो, लेकिन हाथ से फेंटने से बहुत ही बढ़िया सा हो जाता है। तो इसको तीन चार मिनट के लिए हम हाथ से अच्छे से फेंटेंगे, जिससे बेसन हमारा बहुत ही ज़्यादा हल्का हो जाएगा और कलर भी एकदम इसका लाइट हो जाएगा। तो हाथ से फेंटने से बहुत ही बढ़िया होता है बेसन। आप इसको चम्मच से भी कर सकते हो, लेकिन वो बात नहीं होती जो हाथ से बढ़िया सा होता है।
तो बस अभी दो तीन मिनट के लिए मैं इसको अच्छे से यहाँ पे फेंट लेती हूँ। तो अभी थोड़ा सा इसमें मैं पानी और डाल रही हूँ, क्योंकि ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखना है इसको हमें। तो बस यहाँ पे देखिए बेसन हमारा अच्छे से बनके तैयार है। तो आप इसका कलर देख सकते हो कितना लाइट हो चुका है। तो ये देखिए एक बार अभी मैं चम्मच से दिखाती हूँ कितना बढ़िया से यहाँ पे बेसन हमारा फूल चुका है। तो फ्रेंड्स जब हम इसकी पकौड़ी बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा फूली फूली पकौड़ी बनके तैयार होंगी। तो चलिए अभी पकौड़ी बनाना शुरू करते हैं। तो गैस पे मैंने एक कढ़ाई रख दी है और उसमें डाल दिया है तेल। तो तेल यहाँ पे हमारा गर्म हो चुका है। अभी हाथ से मैं इस तरह से पकौड़ियाँ बनाना शुरू कर दूँगी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो जिस साइज़ की मैं इसमें पकौड़ी डालूंगी उससे डबल साइज़ की पकौड़ियाँ फूलेंगी यहाँ पे हमारी, क्योंकि बेसन को तीन चार मिनट फेंटने का यही रीज़न होता है कि पकौड़ियाँ बहुत बढ़िया बनती हैं फूली फूली सी। तो बस एक बार में जितनी भी आती हैं थोड़ी देर के लिए इसको इसी तरह से पड़ा रहने देंगे, उसके बाद में हम इसे चेंज करेंगे। तो जब दिखने लगता है हमें कि नीचे से ये सिकने लगी हैं तभी हम इसको ऊपर से चेंज कर देंगे। तो बस एक बार इसे इधर से भी पड़ा रहने देंगे एक मिनट के लिए। और गैस का फ्लेम हमें यहाँ पे मीडियम रखना है जिससे पकौड़ियाँ हमारी अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाए। तो बस बढ़िया से दो तीन मिनट के लिए इसको पलट पलट के फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो पकौड़ियों का साइज़ कितना बड़ा हो चुका है फूल के। तो ये बेसन की बात होती है, जितना बढ़िया से हम बेसन को फेंटते हैं उतनी बढ़िया हमारी पकौड़ियाँ बनती हैं। तो ये देखिए कितनी बड़ी बड़ी पकौड़ियाँ बन के तैयार हुई हैं, बहुत ही ज़्यादा फूली फूली। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितनी बढ़िया से सारी पकौड़ियाँ बन के तैयार हो चुकी हैं। तो अभी चलिए इसको डालते हैं दही के अंदर, एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और गरम गरम पकौड़ियाँ बस हम इसको डायरेक्ट इसके अंदर डाल देंगे दही के। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितने बड़े बड़े साइज़ की पकौड़ियाँ फूल के यहाँ पे तैयार हुई हैं। तो बस इसको एक बार अच्छे से दबा देते हैं जिससे दही में अच्छे से मिक्स हो जाएं पकौड़ियाँ और अपने अंदर इसको सोख लें। तो थोड़ी देर के लिए हम इसको इसी तरह से पड़ा रहने देंगे, तब तक तड़के की तैयारी करते हैं। तो एक पैन रख दिया है मैंने, इसमें थोड़ा सा तेल डाल दिया है, आधा चम्मच ज़ीरा, थोड़ा सा इसमें डाल देंगे हम हींग, साथ में डाल दिए मैंने यहाँ पे तीन चार लाल मिर्च तोड़ के। तो बस अभी तड़का बन के तैयार है, इसके ऊपर से डाल देते हैं। रमज़ान में अफ्तारी के टाइम पे सबसे पहले हमें याद आता है कि दही फुल्की बनानी है। तो फ्रेंड्स इस रमज़ान में आप भी मेरे तरीके से दही फुल्की बनाइए और इन्जॉय कीजिए। तो बस सारों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अभी इसको मैं सर्व करती हूँ। ये देखिए आप देख सकते हो यहाँ पे कितनी बढ़िया सी दही फुल्की बनके तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऐसी नई नई रेसिपी देखने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे मेरी वीडियो की आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thanks for watching.